किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो घुलनशील उर्वरकें आती हैं, इनको हमें धान में कौन सी उर्वरक किस टाइम पर डालने से फ़ायदा मिलता है। तो वीडियो शुरू से अंत तक देख लेना, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। जो आप धान में इन चीज़ों को स्प्रे करते हैं तो आपको सही से फ़ायदा भी मिलेगा अगर आप सही तरीके से इन चीज़ों को अपनाते हो। किसान भाइयों, अलग अलग उर्वरकें NPK जो बनाई जाती हैं वो अलग अलग टाइम पर स्प्रे करने के महत्व से बनाई जाती हैं। जैसे कि अगर आप NPK उन्नीस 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 बालियाँ निकलने के बाद डाल देते हो तो फसल ख़राब हो जाती है, गुणवत्ता क्वालिटी ख़राब हो जाती है। तो इसलिए जिस टाइम के लिए जो उर्वरकें बनाई गई हैं उस टाइम पर डालने से हमको प्रॉफिट फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा और नुकसान भी फसल को नहीं होगा। फ़ायदा तो जैसे कि NPK उन्नीस उन्नीस उन्नीस, बीस बीस बीस, अट्ठारह अट्ठारह अट्ठारह, ये इस तरह की उर्वरकें जब आप धान रोपाई करते हो तो रोपाई के आठ से दस दिन के बाद से लगा करके और बालियां निकलने के पहले तक आप किसी भी टाइम डाल सकते हो, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास तीनों समान मात्रा में होती हैं। और अगर आप इसको अपने खेत में जिस टाइम पर ज़रूरत होती है जिन चीज़ों की, उस टाइम के हिसाब से डालना चाहते हो तो सबसे अच्छा इसका विकल्प रहता है कि रोपाई के दस बारह दिन बाद से लगा करके चालीस दिन तक आप इसको डालोगे तो इसके पूरे फ़ायदे मिलेंगे, क्योंकि इस टाइम तक नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की सबसे अधिक आवश्यकता होती है। तो कोशिश करें अच्छा फ़ायदा लेने के लिए रोपाई से दस दिन के बाद से लगा करके और चालीस पैंतालीस दिन की धान में आप NPK उन्नीस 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 डाल सकते हो। शुरुआत में डाल रहे हो तो एक किलोग्राम मात्रा डालनी है, अगर आप बाद में चालीस दिन या पैंतालीस दिन पर डाल रहे हो तो इसकी डेढ़ सौ दो किलोग्राम मात्रा ही लेनी है, इसके ऊपर मात्रा नहीं लेना है, नहीं तो फिर नुकसान होने के भी चांस बनते हैं। अब NPK बारह इकसठ सत्रह चौवालीस, देखिए किसान भाइयों, NPK बारह इकसठ सत्रह चौवालीस उन किसान भाइयों को अच्छा फ़ायदा करेंगे जिनके खेत में पोटास की मात्रा पहले से खेत में मौजूद है, लेकिन नाइट्रोजन और फास्फोरस की आवश्यकता है। तो ऐसे टाइम पर रोपाई से दस दिन के बाद से लगा करके और बालियां निकलने तक आप किसी भी टाइम पर इसको डाल सकते हो। अगर हम अच्छे रिजल्ट की बात करें तो अगर आप ऐसे जगह पे हो जहां नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों तत्वों की आवश्यकता होती है तो इसको आप पैंतालीस पचास दिन के बाद से डाल सकते हो। तैता पैंतालीस पचास दिन के बाद से लगा करके और बाली निकलने के पहले तक डालोगे। और ऐसे खेतों में जिसमें पैंतालीस पचास दिन के बाद नाइट्रोजन की कमी दिखती है तो ऐसे खेतों में डालने के लिए बेटर उपाय है, चाहे आप बारह इकसठ ले लीजिए या सत्रह चौवालीस ले लीजिए, दोनों अच्छे काम करते हैं, थोड़ा बहुत माइनर सा अंतर होता है। तो इसलिए इसकी अगर आप स्प्रे करना चाहते हो तो दो किलोग्राम मात्रा पर्याप्त रहेगी और पानी की मात्रा एक सौ पचास लीटर आपको रखना पड़ेगा।
लेकिन अगर आप ऐसे जगह पर रहते हो या ऐसे खेतों में डालना चाहते हो जहां पर नाइट्रोजन और पोटास की आवश्यकता हो, जैसे बालियां निकलने के पहले कभी कभी ऐसे धान के खेत होते हैं जिसमें नाइट्रोजन की कमी होती है और बाद में जब बाली निकलने के बाद जो जीरो जीरो पचास डालते हैं उसका भी फ़ायदा हो और बार बार स्प्रे ना करना पड़े, तो ऐसी कंडीशन में नाइट्रोजन की कमी और पोटास की कमी को पूरा करने के लिए आपको एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस स्प्रे करना एक बेटर उपाय है। अगर आप इसको धान में डालते हो तो इस टाइम बाकी दूसरे फसलों में डालने का टाइम अलग होता है कि ऐसे टाइम पर बाली निकलने के एक दो परसेंट बाली निकल चुकी हैं या निकलने वाली हैं तब तक इसको डाल सकते हो। लेकिन कोशिश करें जब बाली निकलने के पहले गबोड़ अवस्था हो उस टाइम तक अगर नाइट्रोजन की कमी भी आपको धान में दिखती है तो तेरह जीरो पैंतालीस एक बेटर उपाय है। अब एक उर्वरक है एन पी के जीरो बावन चौंतीस। हाँ किसान भाइयों, एन पी के जीरो बावन चौंतीस ऐसे किसान भाइयों के लिए है, ऐसे टाइम डालने के लिए बेटर है जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी तो नहीं है। जैसे 45 दिन के बाद नाइट्रोजन की तो कमी नहीं है, लेकिन पौधे को फास्फोरस और पोटास दोनों तत्वों की ज़रूरत होती है, तो इस टाइम पर या बाली निकलने के पहले तक इसको डाल सकते हो। इससे जो है तना मोटा होता है, तना कड़ा हो जाता है, तने का जो है मोटाई अच्छे से बढ़ती है, बाली की लंबाई बढ़ जाती है, तना मजबूत हो जाता है, जो पोटास के कारण और फास्फोरस दोनों अपने अपने लाभ पहुंचाते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता भी आदि बढ़ती है। तो पोटास जो है वो गुणवत्ता में सुधार करता है, बालियों की लंबाई आदि भी बढ़ाने में, मोटाई आदि बढ़ाने में भी हेल्प करता है। फास्फोरस तने को मजबूत करता है, सीधे खड़े करने में क्षमता रखता है, जड़ों को मजबूत बनाता है, गिरने से फसल को बचाता है, गुणवत्ता आदि में भी सुधार करता है। अब एक उर्वरक है जीरो जीरो पचास, जो एन पी के जीरो जीरो पचास है, इसको किसान भाइयों बाली निकलने के पहले या बाली निकलने के बाद भी डाला जा सकता है। देखिए, अगर आप बाली निकलने के पहले इसको डालना चाहते हो तो इसकी दो किलोग्राम मात्रा डाल सकते हो। लेकिन अगर आपके खेत में बालियां निकल चुकी हैं, बालियां निकल चुकी हैं किस कंडीशन में, अगर पाँच से दस परसेंट तक बाली निकली हैं तो उस टाइम पर डाल सकते हो, या फिर फूल की अवस्था क्रॉस हो जाए जब दाने का भराव होना चालू हो उस टाइम पर डाल सकते हो। लेकिन कोशिश करें जब पाँच से दस परसेंट तक बाली निकलती हैं उसी टाइम डाल दो, क्योंकि बाद में इससे भी कभी-कभी गुणवत्ता पे फ़र्क देखा गया है, तो उस टाइम पर डालने से बेटर है कि आप इसको पहले बाली निकलने के पहले दो चार पाँच परसेंट निकली हैं उस टाइम तक डाल दो। इसमें क्या होता है, उन किसान भाइयों के लिए फ़ायदेमंद है जिनके खेत में लास्ट में नाइट्रोजन की तो कमी नहीं दिखती है, लेकिन अच्छी गुणवत्ता चाहते हैं तो एन पी के जीरो जीरो अच्छा विकल्प आप यूज कर सकते हो। आशा करता हूं किसान भाइयों दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हो। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। धन्यवाद।